राजस्तान के भरतपुर से 50 किलोमेटर दूर बसा है गाउं नैवाडा जिला भरतपुर के तहती ग्राम पंचायत नैवाडा की अगवाई में ये गाउं अपनी ही धुन में आगे कदम भढ़ा रहा है सफलता के गीत गाता हुआ गुनगुनाता हुआ ये कहानी है नैवाडा गाउं की बेरंगत धर्ती पर उगने वाले हरे भरे बागी चेकी बंज़ धर्ती पर बारिश के पानी को सहेजने की नैवाडा ग्राम पंचायत नहीं यहां के लोगों की हालत और हालात दोनों को बदल कर रख दिया है आज ग्राम पंचायत नेवाड़ा को उसकी मेहनत का फल मिल रहा है मगर खुशाल दिखने वाला ये गाउं हमेशा ऐसा नहीं था बंजर जमीन के तरह ही यहां के लोगों के जिंदगियों में भी उम्मीद का कोई अंकुर नहीं फूट रहा था गाउं के अधिकतर लोग पश्वों को चराते हैं और यही एक मुश्किल भी थी जमीन रितिली होने के वज़े से पश्वों को चराने के मैदान नहीं थे पश्वों को पानी पिलाने के लिए तालाब भी नहीं था रेतिली जमीन पर कुछ भी उगाना चुनोती जैसा था बादल बारिश नहीं लाते थे और जमीन में पानी का स्तर बहुत नीचे था जमीन बंजर होने की वज़े से गाओं के लोग खेती करना ही छोड़ चुके थे लोगों को अपनी आजीवका कमाने के लिए बहुत दूर लगी फैक्टरियों और इट भटों पर काम करने के लिए जाना पड़ता था बच्पन स्कूल में कम और पश्वों के लिए चारे की तलाश में अधिक रहता था ग्राम पंचायत नैवाड़ा अपनी सम मुश्किलों को समस्ती थी यहां के लोग रोज बर रोज इन तक्रीफों को जेल रहे थे लोगों को इन समस्यों से चुटकरा दिलाना बहुत जरूरी था ग्राम पंचायत की पहल कदमी पर ग्राम सभा की मीटिंग बुलाई गई बातचीत की गई लोगों की आमदनी बहुत कम थी इसलिए टैक से कठा नहीं किया जा सकता था ग्राम वासी कुछ भी करपाने में सक्षम नहीं थे पंचायत को पैसे की जरूरत थी सरकारी सहता ही अब आखरी उम्मीद थी किसी भी तरह की सरकारी मदद ही अब गाउन नेवारा की तकदीर बदल सकती थी ग्राम पंचायत को चारागाह विकास एवं पंचपाल योजना के लिए महत्मा गांधी इनरेजियस के तहट 14 लाक रुपे मिले अब समय था सपने को हकिकत में बदलने का ग्राम पंचायत पैसे को सीधे विकास कारियों में खर्च ना करके किसी ऐसे काम में लगाना चाहती थी जिससे पंचायत को हर साल कुछ न कुछ आय हो सके ताकि कुछ लोगों को रुज़गार देने के साथ-साथ पंचायत गाउं का विकास कर सके पंचायत ने उन्हें फिर से खेती के लिए प्रोटसाहित करते हुए बंजर जमीन पर सही ढंग से सिचाई करने एवं जमीन को उपजाओ बनाने के तरीके बताए ग्राम पंचायत ने बंजर जमीन को उपजाओ बनाकर उस पर फलदार पेड लगाने की योजना बनाई पंचायत की अगवाई में गाओं वालों ने मिलकर जमीन को समतल किया जमीन पर उगी हुई जंगली घास को साफ किया यहां पर ऐसे पेड पौधे लगाए जिन्हें कम पानी की मदद से उगाये जा सकता था इन पौधों की देखरेक के लिए कुछ लोगों को रोजगार भी मिल गया था कुछी समय में देखते ही देखते पेड फलों से लट गए फल बेज कर पंचायत को सालाना पचास सजार रुपे की आये हुई जिसे पंचायत ने गाओं के विकास में लगाया ग्राम विकास के लिए अधिक पैसे की जरूरत के चलते ग्राम पंचायत ने फलों के बाग का एक हिसा नीलामी का एउजन कर सबसे अधिक पैसे की बुली लगाने वाले को कुछ सालों के लिए लीजप दे दिया है अब फलों को बेच कर एवं लीज पदिये के बागीचे से गाम पंचायत नहवाड़ा लगभग 3 लाख रुपए की सालाना आये करती है आज नहवाड़ा गाउं में पानी की समस्या को भी ग्राम पंचायत ने सुल्जा लिया है पंचायत ने गाउंवालों को साथ लेकर जमीन खोद कर एक तालाब बनाया है जिसमें बारिश का पानी पूरे साल जमा रहता है साथ ये इस पानी को खेतो एवं फलदार पेट पौधों की सिचाई के लिए दी प्रियोग में लाये जाता है पश्वों को पानी की तलाश में इधर उधर नहीं भटकना पड़ता हमारे टाइम के जो लोग थे वो काफी खेती में प्रयासान रहते थे आज खेती उपजाओ होने कारण बड़िया ट्यूवैल पानी होने के कारण आज जो हमारे बच्चे वो आसानी से अपनी खेती कर लेते हैं अब भी ज़रूरत पढ़ने पर पंचायत मेंबर यानि पंच ग्रामवासियों की मदद के लिए तयार रहते हैं गाउं के लोगों ने भी इस बात से होसला लेते हुए खेती बाड़ी शुरू कर दिये अब खेत मुस्कुरा रहे हैं इस तरह से फलदार पेड़ों का बाग लगा कर ग्रामवासियों की तरफ पढ़ रही है ग्रामपंचायत हर सब्ता अपने पंचों की मीटिंग करती है समय समय पर ग्रामसभा का आयोजिन भी किया जाता है पंचायत द्वारा किये गया कारियों की वज़े से ग्रामवासि अब ग्रामसभा में बढ़ चड़ कर इस्सा लेते हैं इस पैसे को पंचायत अन्य ग्राम विकास काली, विशेश तोर पर खेती और बच्चों के शिक्षा पर खर्च करती है। पंचायत अपने पैसे से स्कूल के रख रखाओं का काम भी करती है। जो बच्चे पहले अपने पश्वों के लिए चारे के तलाश में रहते थे और स्कूल नहीं जा पाते थे, वो अब स्कूल जा रहे हैं। ये सब ग्राम पंचायत के प्रयासों से ही संभा हुआ है। ये स्कूल जा रहे हैं।